हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Cookingwithshakti में आपका स्वागत है। सुबह सुबह भागम भाग में कम समय रहता है, फटाफट हेल्दी सा नाश्ता चाहिए। बच्चों को ब्रेड सैंडविचेस बहुत पसंद आते हैं, इसीलिए आज मैं आपके लिए एक सैंडविच की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत आसान है, सिर्फ पाँच मिनट में दोस्तों ये सैंडविच बनके तैयार हो जाता है। इसे मैंने मेयोनीज़ के साथ बनाया है, आप चाहे तो इसे हैंग कर्ड के साथ भी बना सकते हैं। आइए हम इसे आज मेयोनीज़ के साथ बनाते हैं। इसके लिए मैंने कैप्सिकम लिया जिसे एकदम बारीक चॉप कर लिया है। सब्जियां डालेंगे तो ये हेल्दी भी हो जाता है। इसमें टमाटर ऐड किया है, टमाटर भी एकदम बारीक चॉप किया हुआ है और प्याज बहुत बारीक चॉप की हुई है। अगर आपके पास काकड़ी खीरा है आप उसे भी कर सकते हैं। मेरे पास पत्ता गोभी था इसीलिए मैंने पत्ता गोभी को एकदम बारीक ग्रेट कर लिया है। मैंने दोस्तों इसके लिए मायोनीज़ का उपयोग किया है। आप मायोनीज़ में बनाइए, अगर हैंग कर्ड है तो उसमें भी बनाइए तो और भी हेल्दी हो जाएगा। दो चम्मच मायोनीज़ है, घर का बनाया हुआ मायोनीज़ है। अगर आपके पास रेडीमेड मायोनीज़ है तो वो भी चलेगा। एक एक करके इसमें सब्जियां ऐड कर दीजिए। जितना मायोनीज़ था दो चम्मच, इसलिए मैंने एक चम्मच पत्ता गोभी, एक चम्मच प्याज, एक चम्मच टमाटर, एक चम्मच शिमला मिर्ची डाल दी है। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है, मैं बहुत छोटे-छोटे वीडियोस बनाती हूँ, बहुत जल्दी ख़त्म होने वाले और आसान सी रेसिपी अगर पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लीजिए। और दोस्तों कुछ नहीं, बस इसमें स्पाइसी के लिए आधा चम्मच काली मिर्ची डालिए। आप स्वाद के अकॉर्डिंग काली मिर्ची को ऐड कर लीजिए। काली मिर्ची और नमक, इन दो चीज़ों को मिला देंगे आप इसमें। और सब्जियां हैं, मायोनीज़ है, अच्छे से मिक्स कीजिए। नमक अच्छे से बिल्कुल ऐड हो जाना चाहिए सभी सब्जियों में। और हमें इसका जो बैटर रेडी हो जाता है। करना क्या है दोस्तों, कुछ भी नहीं। अगर आपके बच्चे ब्रेड के किनारे नहीं खाते हैं तो आप उनको निकाल दीजिए, वरना ऐसे ही यूज़ कीजिए, क्योंकि ब्रेड के किनारों में बहुत सारे हेल्दी बैक्टीरियाज और विटामिन्स होते हैं, इसीलिए मैंने इनको कट नहीं किया है। ब्रेड पर बिना बटर और बिना चटनी लगाए आप ऐसे ही अपनी वेजिटेबल मायोनीज़ को लगा दीजिए, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होगा, बहुत अच्छा है। अगर आप दही वाला बना रहे हैं हैंग कर्ड का तो थोड़ा सा बटर लगा दीजिए, नहीं तो आपकी ब्रेड जो है वो सॉफ्ट हो जाएगी। इस तरह मैंने दोनों साइड में अपना सैलेड लगा दिया और इस तरह आप देख सकते हैं ब्रेड को कवर कर दिया। एकदम आसान, देखा ना दोस्तों, फटाफट बनने वाला सैंडविच बनके तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसे ग्रिल भी कर सकते हैं और कच्चा भी खा सकते हैं। ब्रेकफास्ट और लंच बॉक्स के लिए, इवनिंग स्नैक्स के लिए परफेक्ट आइडिया है। दोस्तों आप अपने बच्चों को ये वाला वीडियो दिखाइए और देखिए वो भी आपके लिए सैंडविच बनाकर रेडी कर देंगे। बच्चे देख देख कर बहुत जल्दी सीख जाते हैं। इस तरह आप बच्चों को मेरे छोटे छोटे वीडियोस दिखाने के लिए प्रोत्साहित कीजिए, वो भी खाना बनाना सीख जाएंगे। अच्छा बनाइए, हेल्दी बनाइए, बनाइए दोस्तों, और अपने दोस्तों को, घर परिवार को, सभी को खिलाइए। अच्छा खाना, हेल्दी खाना, घर का बना हुआ खाना हम सबके लिए बहुत ज़रूरी होता है। आइए दोस्तों फिर अगली बार फिर मिलती हूँ एक और झटपट फटाफट बनने वाली रेसिपी जिसे कोई भी बना सकता है। तब तक के लिए दोस्तों thank you.